नमस्कार, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं thelallantop.com। Narendra Modi देश के प्रधानमंत्री ऐसे वक्त में हैं जब Ayodhya में राम मंदिर बनाने के पक्ष में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है। फैसले के बाद बतौर प्रधानमंत्री narendra modi ने देश को संबोधित किया, फैसले पर खुशी जताई और कहा कि फैसला नया सवेरा लाया है। लेकिन इस नए सवेरे के पीछे दूसरे संगठनों के अलावा बीजेपी के संघर्ष का लंबा इतिहास रहा है, जिसके एक अहम किरदार के तौर पर सामने आते रहे हैं narendra modi. 1984 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को बस 2 सीटों पर जीत मिली थी। इसके बाद बीजेपी के साथ ही संघ ने यह तय किया था कि पार्टी अब राम मंदिर को मुद्दा बनाएगी। 1986 में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने Lalkrishna Advani, उन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी की जगह ली। आडवाणी के अध्यक्ष बनने के एक साल के ही अंदर संघ के एक प्रचारक narendra modi को सक्रिय राजनीति में एंट्री मिली। 1987 में आडवाणी ने मोदी को बीजेपी गुजरात इकाई का संगठन सचिव बना दिया। इसके कुछ ही दिनों बाद एक यात्रा निकाली गई जिसका नाम था न्याय यात्रा। ये राम मंदिर आंदोलन को तेजी देने के लिए निकाली गई थी। यात्रा गुजरात के गांव-गांव गई। यात्रा सफल रही और मोदी का कद बड़ा होता गया। उन्हें बीजेपी के राष्ट्रीय चुनाव समिति का सदस्य बनाया गया। इस बीच 1989 के लोकसभा चुनाव हुए और बीजेपी को 89 सीटें मिली। राम मंदिर आंदोलन का फायदा बीजेपी को साफ साफ दिखने लगा था। इसे देखते हुए उस वक्त बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalkrishna Advani ने एक रथ यात्रा की तैयारी की। इस रथ यात्रा के संयोजन का जिम्मा मिला narendra modi को। 25 सितंबर 1990 को गुजरात के Somnath से निकली इस यात्रा में Lalkrishna Advani के साथ narendra modi भी यात्रा के संयोजक के तौर पर मौजूद रहे थे। 1 अक्टूबर 2001 प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी। मोदी दिल्ली में थे। वाजपेयी ने मोदी को बुलाया और कहा कि तुम्हें केशुभाई पटेल की जगह लेनी है, गुजरात का मुख्यमंत्री बनना है। 7 अक्टूबर को मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री बन गए। कुछ ही दिन बीते थे कि Ayodhya में कार सेवा कर लौट रहे कार सेवकों की ट्रेन को गोधरा में आग के हवाले कर दिया गया। दंगा भड़क गया इसके बाद, जिसमें हजारों लोग मारे गए और उस वक्त गुजरात के मुख्यमंत्री थे फिर narendra modi. विपक्षी कांग्रेस ने आरोप लगाया, सोनिया गांधी ने narendra modi को मौत का सौदागर तक कहा। बीजेपी के अपने सहयोगी दलों में मतभेद बढ़ने शुरू हो गए। narendra modi को मुख्यमंत्री की कुर्सी से हटाने को लेकर वाजपेयी और आडवाणी के बीच मतभेद की खबरें भी सामने आई, लेकिन narendra modi कुर्सी पर बने रहे और उनकी छवि एक हिंदुत्ववादी नेता के तौर पर स्थापित हो गई। साल 2014 में जब बीजेपी की ओर से narendra modi प्रधानमंत्री पद का चेहरा बने, बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र में राम मंदिर का जिक्र किया। कहा कि संवैधानिक तौर पर Ayodhya में राम मंदिर बनाने के रास्ते तलाशे जाएंगे। साल 2017 में उत्तर प्रदेश में चुनाव थे। इससे ठीक पहले अक्टूबर 2016 में केंद्र सरकार ने कहा कि वो Ayodhya में रामायण म्यूजियम बनवाएगी। केंद्र हर तरह से राम मंदिर के पक्ष में बात कर रहा था, लेकिन narendra modi एक भी बार Ayodhya नहीं गए और चुनाव के दौरान भी शहर के बाहर ही चुनावी रैली करके लौट गए। 9 नवंबर 2019 यानी कि फैसले का दिन, सुप्रीम कोर्ट ने इस दिन अपना फैसला सुनाया और narendra modi ने देश से कहा आज 9 नवंबर है, वो तारीख जब बर्लिन की दीवार गिरी थी। आज ही करतारपुर कॉरिडोर खोला गया है और अब अयोध्या पर फैसला आया है। इसीलिए ये तारीखें हमें संदेश देती हैं कि संगठित रहें और आगे बढ़ें। ये दिन नया सवेरा लाया है, अब अगली पीढ़ी नया भारत बनाएगी। यानी कि बीजेपी ने जब से मंदिर आंदोलन की कमान अपने हाथ में ली और जब तक इसकी परिणति नहीं हो गई, narendra modi इस आंदोलन के इर्द गिर्द शामिल ही रहे। अब फैसला आया है तो उन्होंने लोगों को पुरानी बातें भूलकर नया सवेरा लाने की बात कही है और नया भारत बनाने की भी। इस वीडियो के लिए रिसर्च की थी मेरे साथी अविनाश ने और कैमरे के पीछे हैं रूहानी। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।